मध्यप्रदेश के खरगोन में लोक लाज की मर्यादा को ताक में रखकर अपनी ही नाबालिग साली का अपहरण कर उसके साथ बलात्कार किए जाने का मामला सामने आया है। इस सनसनीखेज मामले का पता जिसको भी चला उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। इस्लाम धर्म की मान्यता के अनुसार भी एक ही घर की दो बेटियों यानी बीबी और उसकी सभी बहन के साथ निकाह हराम करार दिया जाता है और इस बेगैरत इंसान ने अपनी छोटी बहन जैसी नाबालिग बच्ची को अपनी हवस का शिकार बनाया है। दरअसल खरगोन के कुम्हारवाड़ा क्षेत्र में रहने वाले मुकीम खान ने अपनी 15 वर्षीय नाबालिग साली का अपहरण कर उसे महाराष्ट्र ले गया और वहां उसके साथ उसने दुष्कर्म किया। आरोपी मुकीम की पत्नी तंजिया की शिकायत पर खरगोन पुलिस ने आरोपी को महाराष्ट्र के नंदुरबार से गिरफ्तार किया और उसे खरगोन लाया गया। खरगोन में नाबालिग बच्ची को उसके परिजनों को सौंपा गया और आरोपी के खिलाफ धारा 376 पास्को एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर उसे गिरफ्तार किया गया। बताया जा रहा है कि आरोपी अपराधी प्रवृत्ति का है। खरगोन थाना प्रभारी ललित सिंह डागोर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए मामले का खुलासा किया है। खरगोन से अजय तिवारी की रिपोर्ट।
अंतर्गत कुम्हारवाड़ा मोहल्ला है, जहाँ पे 24 तारीख को महिला, मुस्लिम समाज की महिला तंजिया थाने पर आई और उसने बहुत ही एक गंभीर मामला बताया। उसके द्वारा ये बताया गया कि उसका 3 वर्षीय पुत्र गायब है और साथ में उसकी जो बहन उसके साथ रहती है, नाबालिग बहन 15 वर्षीय गायब है। और इस पर से उसने जब पता किया तो उसको खुद को भी ये पता लगा कि उसमें उसके पति का हाथ हो सकता है। इस पर अपहरण का मामला पंजीबद्ध किया गया। पुलिस अधीक्षक महोदय को बताया तो उन्होंने मामले की गंभीरता को देखते हुए तुरंत एक टीम गठित की। जब इसका पता किया गया तो जानकारी ये मिली कि स्वयं उसके पति, जो उसकी पूर्व में भी एक पत्नी थी, ये दूसरी पत्नी थी, पहले से ही 4 बच्चे हैं, अपनी 15 वर्षीय नाबालिग बच्ची को जो जिसका वो जीजा लगता था और छोटे बच्चे को लेकर नंदुरबार महाराष्ट्र में उसकी जानकारी मिली, जहां से पुलिस टीम उसको पकड़ के लाई है। बच्ची को उसकी बहन के सुपुर्द कर दिया गया, आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है। किन धाराओं में? इसमें पाक्सो एक्ट के साथ 363 अपहरण और बलात्कार की धाराएं लगाई हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।